नमस्कार, आप सभी का स्वागत हमारे anvira education के इस youtube channel पर। इस वीडियो को क्लिक करने वाले या तो आप कक्षा 10, 11 या 12 के छात्र हैं और अभी जिन्होंने कक्षा 10 जो है क्लियर की है तो उनके लिए ये एक वीडियो होने वाला है जिसके अंतर्गत आपको आगे यानी आगामी जो आपकी क्लास 11th है उसके अंदर आपको कौन सा विषय चुनना चाहिए जिससे आने वाले टाइम में आपके लिए जो है अच्छे खासे जॉब के अवसर आपको मिल सकें। तथा अगर आप क्लास 11th और 12th से भी हैं, अगर आप कॉमर्स के अंतर्गत है, अगर आप 12th में ऑलरेडी है तो भी आप इस वीडियो को जरूर विजिट करें ताकि आप 12th के बाद आगे जाके क्या करें उनको लेकर भी जो है मैं आपको यहाँ पर कंप्लीट रोड मैप समझाने वाला हूँ। तो आप इस चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा जिससे नेक्स्ट जो भी आपके लिए क्लासेज और उससे रिलेटेड जो भी अपडेट आए वो तुरंत आपको अपने डिवाइस पर मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो देखिए आज की ये जो क्लास है इसके अंदर सबसे बड़ा जो आपका डाउट रहता है, जैसे आपकी क्लास 11th निकल गई है, 10th आपकी निकल चुकी है, आपने अभी रिजल्ट आपका जारी हो चुका होगा, तो अब यहाँ पर आपके सामने प्रॉब्लम आ रही होगी कि अभी हम जो है 10th के बाद 11th में कौन सा सब्जेक्ट लेवें, ठीक है। तो उसको लेकर हम यहाँ पर जो है ये चीजें देखेंगे। तो पहले मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा विषय लेना चाहिए, ठीक है। अब वो विषय लेने के पीछे आपको क्या-क्या बेनिफिट्स हैं वो मैं समझूंगा ताकि आपको उस विषय को चुनने में कोई भी जो है समस्या ना रहे। तो इसके अंतर्गत आपको जो है 11th और 12th में रहते हुए, देखो ये बहुत कम चैनल्स पर आपको ऐसा बताया गया है, बहुत कम, रेयर कैंस, एक, एक परसेंट ऐसा कोई होगा जिसने अभी तक आपको चीजें बताई होगी। इस वीडियो के अंदर मैं आपको लगभग कुछ एक ऐसे एग्जाम बताऊंगा। rajasthan भी ऐसा होता है जो 11th और 12th बच्चों के लिए जो है computer science वालों के लिए भी जो है अच्छे खासे कंटेस्ट करवाता है, तो उसके अंदर कैसे आप हिस्सा ले सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। उसके बाद बताऊंगा कि आप 11th और 12th करने के बाद कौन-कौन से जॉब्स में जा सकते हैं, लाइक प्राइवेट और गवर्नमेंट कौन-कौन से आपको मिलते हैं। इसके अलावा आपको इनके अंतर्गत rajasthan के अगर आप स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, अगर आप आउट ऑफ rajasthan से हैं तब तो ये आपका पॉइंट काम आ जाएगा, लेकिन अगर आप rajasthan के अंदर है तो ये भी पॉइंट काम आ जाएगा आपके। और यहाँ पर स्पेशली rajasthan के अंदर आपको कौन-कौन सी वैकेंसीज देखने को मिलेगी आपके लिए आने वाले टाइम में वो मैं बताऊंगा, ठीक है। और चैनल को लास्ट में मैं आपको बताऊंगी कि ये चैनल आपके लिए स्पेशली क्या ऐसा खास लेके आ रहा है। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पर, ये जो चैनल है सबसे पहला पॉइंट मैं आपको यहाँ पर एक क्लियर कर देता हूं। ये जो चैनल है वो स्पेशली आपको IT related जो भी वैकेंसीज आती है, ध्यान रखिएगा IT related जो भी, ठीक है, IT का कंप्लीट जो भी सेक्टर है उसके अंदर जो भी वैकेंसीज आती हैं, ठीक है, चाहे वो देखिए स्कूल लेवल का भी आप इस चैनल से कवर कर सकते हैं, एंड आप आगे ग्रेजुएशन का भी हमारा जो है बहुत जल्द इसका एक प्रोजेक्ट शुरू हो रहा है। इसके अलावा आप अपने जो भी गवर्नमेंट एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, उनकी आप तैयारी कर सकते हैं। तो ये तीनों हम जो है सेक्टर इसमें एक ही चैनल पर जो है आपके लिए लेके आ रहे हैं। वैसे ये तो करंटली आपके लिए चल ही रहा है, लेकिन अब आपके लिए जो है इसी ईयर से आपका एक स्कूल लेवल का कॉन्सेप्ट भी हम शुरू कर रहे हैं। बहुत जल्द आपके लिए जो है बीसीए, एमसीए, बीटेक, एमटेक जो कैंडिडेट है उनके लिए भी क्लासेज कोर्सेज भी तो आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो इस साल से आपके लिए यहाँ पर जो है स्कूल लेवल का अंतर्गत यानी आपका स्कूल लेवल की मैं बात कर रहा हूं यहां पर कि आपने अगर इलेवेंथ और 10th क्लियर किया है, सॉरी, तो अब आप अगर इलेवेंथ में जा रहे हैं तो मैं आपको जो एक सब्जेक्ट रिकमेंड कर रहा हूं वो आपका कॉमर्स का जो सब्जेक्ट होता है, ठीक है, जिसमें भी आगे जाके अलग अलग ब्रांचेज आपको देखने को मिल जाती हैं। तो उस कॉमर्स के अंतर्गत आपको देखिए, कॉमर्स के अंतर्गत आपको एक सब्जेक्ट मिलेगा computer science का, जो कि आपका कंपलसरी सब्जेक्ट है, ठीक है। computer science का जो आपका सब्जेक्ट है इसको आपको चुनना चाहिए। अब मैं इसके बारे में आपको इस पूरे वीडियो के अंदर बताऊंगा कि इस सेक्टर के अंतर्गत आपको कितने जॉब्स आपको आगे प्रोवाइड होंगे। इसके अलावा ये आपका एक आने वाले टाइम के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन क्यों हो सकता है, सबसे बड़ा रीजन मैं आपको बता देता हूं कि आज के टाइम में भी अगर आप मैक्सिमम चीज़ों, मैक्सिमम जो भी सेक्टर से अगर नोटिस करोगे तो वहां पर क्या हो रहा है, ज़्यादातर चीज़ें जो है वो सारी आईटी बेस्ड हो रही हैं, ठीक है। अब आईटी बेस्ड हो रही है तो वहां पर आने वाले टाइम में अभी से ही रिक्रूटमेंट देखो बहुत ज़्यादा हो गई आपके। एक टाइम था जब computer science के अंतर्गत स्टूडेंट्स बहुत कम थे, बीसीए के जो फीस वगैरह थी या आप बीसीएमसी की या बीटेक एमटेक की देखोगे उस टाइम उसकी फीस भी लो थी, लेकिन एकदम से अब उस फीस के अंदर आपको देखोगे तो उसके अंदर वो फीस हाई क्यों हो गई है, रीज़न ये कि अब इसकी जो है तादाद बढ़ चुकी है, इसके अंदर जो भी जॉब्स आते हैं वो ज़्यादा हो चुके हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये भी है इसके अंदर कि आपका जो एक पे, जो सैलरी लेवल होता है वो भी computer science के अंडर से अगर आप जा रहे हैं तो आने वाले टाइम के हिसाब से आपका, या अभी भी अगर आप नोटिस करोगे तो वर्ल्ड के अंदर सबसे ज्यादा रिचेस्ट जो मैन है वो सारे सीएस के ही है। कोई भी पॉइंट आप उठा के देख लो, चाहे बिल गेट्स का देख लो, चाहे आप सुंदर पिचाई का देख लो, सारे के सारे सीएस के स्टूडेंट्स हैं। चलिए आपको हिंट तो यहाँ पर मिल ही गया। अब मैं यहाँ पर बात कर रहा हूं कि computer science के अंदर अगर आप जा रहे हो तो एज है इलेवंथ और ट्वेल्थ, बाद में हम बात करेंगे कि आपको ग्रेजुएशन में क्या लेना चाहिए, उसके बाद आप आगे गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कैसे कर सकते हैं वो चीज भी करेंगे। लेकिन अगर आप इलेवंथ और ट्वेल्थ हो, ठीक है, इलेवंथ और ट्वेल्थ क्लास के अंदर आप हैं तो सबसे बड़ा शानदार जो अपॉर्चुनिटी आपके साथ रहता है वो है rajasthan के अंदर जो हैकाथॉन लॉन्च हो रहे हैं। rajasthan जो गवर्नमेंट है वो हैकाथॉन लॉन्च करती है, याद रखिएगा, ठीक है। ये इंडिया लेवल का भी अलग से हैकाथॉन आता है, rajasthan लेवल का भी अलग से आता है। तो अभी जो हैकाथॉन हुए थे उसके अंदर लगभग लगभग 40 लाख प्लस का पैकेजेस आपको, 40 लाख प्लस का जो है इसके अंदर प्राइस भी दिया गया था, आपको पता होगा। और इसके अंदर बहुत सारे जो है अलग अलग लेवल होते हैं जिसको पार करते हुए आप जो है इनके अंदर आ सकते हैं। अब इसके लिए आपको क्या करना चाहिए वो मैं आपको अभी बता देता हूं। ये rajasthan हैकाथॉन क्या है पहले तो इसको समझो। ये सबसे बड़ा जो डिपेंड इसके अंदर जो भी जा रहा है सबसे बड़ी उसके अंदर स्किल जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए आपकी प्रोग्रामिंग, कोडिंग, आप जो भी कह सकते हैं, तो वो आपके पास होनी चाहिए। अब इसमें जरूरी नहीं इलेवंथ और ट्वेल्थ वाले जा सके, इसके अंदर ग्रेजुएशन वाला भी जा सकता है, ग्रेजुएशन क्लियर हो चुकी तो वो भी जा सकता है, ठीक है। दोनों ऑप्शन से आप इसके अंदर सेल्फ भी जा सकते हो, अगर आपके पास टीम है तो आप टीम के साथ में भी जा सकते हो। एग्जाम का मोड आपका ऑफलाइन भी होता है और ऑनलाइन भी होता है। ऑफलाइन वाला आपके जो है 36 घंटे का रहता है, ऑनलाइन वाला आपका 24 घंटे का रहता है।
ठीक है, ये चीजें हैकाथॉन से रिलेटेड है। इसमें जाके आप अपनी जो कोडिंग स्किल्स होती है वो वहां पर आप उनके सामने रिप्रेजेंट कर सकते हो। कैसे करते हो, आपको वहां पर जो है जो भी हैकाथॉन लॉन्च होता है तो वहां पर आपको क्या करते हैं, कुछ प्रॉब्लम दी जाती है कोडिंग रिलेटेड। उन कोडिंग, उन प्रॉब्लम को आप कोडिंग के माध्यम से कैसे सॉल्व कर सकते हो, बस इसी पर बेस्ड है आपका rajasthan हैकाथॉन या जो भी हैकाथॉन होता है, चाहे आप इंडिया लेवल की बात करेंगे चाहे यहां पर बात करें। चलो ये तो पहला ऑप्शन था, आप हैकाथॉन जो भी कंटेस्ट होते हैं इनको आप ज्वाइन करो। दूसरा क्या होता है आपके लिए इसके अंतर्गत, देखिए जिस प्रकार से आपका होता है साइंस ओलंपियाड, ठीक है, इसी प्रकार से इंटरनेशनल का भी ओलंपियाड होता है इंफॉर्मेशन के अंतर्गत, ध्यान रखिएगा इंटरनेशनल ओलंपियाड इंफॉर्मेशन का भी होता है आईओआई, ठीक है, और एक यहाँ पर स्टेट लेवल का भी होता है, ध्यान रखिएगा। अगर आईओआई होता है तो इसके अंदर आप पूरे वर्ल्ड लेवल पर आप उसके अंदर भाग ले सकते हो। स्टेट लेवल का भी आपका जो है इंफॉर्मेशन के लिए अलग से होता है। जो इसमें क्या होता है तो इसके अंदर भी आपका एक सिलेबस आता है, उसको आपको साथ में कवर करना होता है। जैसे नेटवर्किंग हो गया, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो गया, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सी, सी प्लस प्लस हो गया, पाइथन हो गया, रबी हो गया, ठीक है, रूबी हो गया, सॉरी। तो ये कुछ लैंग्वेजेस होती है, उनको यूज करते हुए आप इन कंटेस्ट में भाग ले सकते हो और बहुत शानदार प्राइज भी इसके अंदर जीत सकते हो, ठीक है। ये इलेवन ट्वेल्थ के जो कैंडिडेट चल रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं, ठीक है, ये चीजें हैं आपके। इसके साथ में भी आप जैसे ट्वेल्थ में जाते हो तो वहां पर बड़े लेवल के जो एंट्री एग्जाम होते हैं आईआईटी के लिए, तो वो भी आप साथ में फाइट कर सकते हो, ठीक है। अब इनकी तैयारी आप अच्छे से कैसे कर सकते हो, मैं इसीलिए मैंने आपको बैनर के अंदर लिखा था कि आपके लिए anvira education youtube channel जो है वो कुछ खास लेके आ रहा है, तो वो आपको सबसे लास्ट वाली स्लाइड के अंदर मैं बताने वाला हूं। चलो, तो यहां तक ये चीजें आपको क्लियर हो चुकी होगी कि आपको 11th में ये computer science आप जब चुन रहे हो तो उसमें आप एज ए स्टूडेंट रहते हो 11th और 12th में क्या क्या चीजें साथ में कर सकते हो। कोडिंग स्किल अच्छे से आप 11th और 12th के अंदर अपनी तैयार कर लें, ताकि आने वाले टाइम के हिसाब से आप देखो। वैसे ये तो मैंने एक बेसिक लेवल पे बताई है, ऐसे गूगल भी आपको पता कोड से ऐप लॉन्च करता है गूगल, ठीक है, गूगल है, ठीक है, ये आपका कोड सेप है, इनके अंदर भी आप हिस्सा लेके बड़े लेवल की जो है अमाउंट जीत सकते हो। ये भी बहुत शानदार लेवल के, क्योंकि ये बड़ी-बड़ी जो लिमिटेड कंपनीज होती है वो भी आपको यहाँ पर इसके अंदर लेती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये चीजें इसके अंदर आती है। वैसे मैं पूरा एक रोड मैप जो है वो आपको टेलीग्राम के अंदर शेयर कर दूंगा, बाद में उसको भी आप अलग से और, अ, रीड कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं उसके बारे में। चलो ये चीजें हो गई। अब आने वाले टाइम में देखो, मैंने आपको पहले ही हिंट दे दिया है, ठीक है, कि ये जो सीएस है इसके अंदर एज है आप टीचर बन सकते हो, कोडर बन सकते हो, इसके अंदर आप, अ, जो है टेक्निकल असिस्टेंट बन सकते हो। अभी मैं जस्ट आपको इसकी नेक्स्ट स्लाइड के अंदर ये सारी चीजें बताऊंगा कि कितने सेक्टर्स हैं जहां जहां पर आपको ये सारी जो गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब जो होती है वो ऑफर की जाती है, ठीक है। अब इसके अंदर एक, इसके साथ में सबसे बड़ा जो पॉइंट है, इस लाइन को आप हमेशा अपने दिमाग के अंदर बिठाए रखिएगा कि पहले के टाइम में <clears throat> देखो पहले के टाइम में जो भी अटैक्स होते थे वो फिजिकली अटैक होते थे, हथियारों से लड़ाई लड़ी जाती थी, ठीक है, हथियारों से लड़ी लड़ी जाती थी पहले, पहले के टाइम में अगर बात करें। उसके बाद टाइम बदला, फिर आपके बायोवार हुआ, ठीक है, अब बायोवार हुआ तो उससे भी निपट ली लोग। अब क्या टाइम जो चल रहा है वो है आपका साइबर वॉर। अब सबसे बड़ी जो डिमांड है, अगर आप टाइम्स ऑफ इंडिया के अनुसार देखोगे तो इंडिया के अंदर सबसे बड़ी मात्रा में जो है साइबर एक्सपर्ट की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, साइबर एक्सपर्ट की रिक्वायरमेंट है। इसके लिए भी अलग अलग एग्जाम होते हैं आपके, सी एच होता है, ठीक है, और ओ एस सी पी होता है, ये शानदार लेवल के एग्जाम होते हैं। वैसे सी सी एन एन ये भी एग्जाम है सारे, लेकिन ये दो अच्छे एग्जाम होते हैं आपको इस लेवल के अंदर, इस कैटेगरी का, जिसको ethical hacking के करियर के अंदर जाना है उनके लिए मैं ये चीज़ बता रहा हूँ आपके, ठीक है। इसके लिए भी गवर्नमेंट जॉब आती है, एस बी आई जैसी बड़ी बड़ी जो कंपनीज होती है वो भी इसके अंदर लॉन्च करती है। ऐसा नहीं कि प्राइवेट के अंदर, गवर्नमेंट के अंदर भी इसकी फुल वैकेंसी आती है। अगर मैं लास्ट ईयर का ही बोलूँ तो पंजाब पुलिस के अंदर इसकी वैकेंसी आई थी, ठीक है, पंजाब पुलिस के अंदर। और इस बार rajasthan के अंदर को घोषणा हो रखी है इस चीज़ की कि हम बहुत जल्द जो है साइबर थाने तो लग चुके हैं, दो सौ पचपन के आसपास जो है rajasthan के अंदर साइबर थाने खोले जा चुके हैं। एक चीज़ आपको मैं बता देता हूं, तो बहुत जल्द आने वाले टाइम में ये एज एथिकल हैकर यानी साइबर एक्सपर्ट की वैकेंसी भी आपको देखने को मिलेगी। तो उसमें आपका, आपका अगर कोडिंग स्किल्स है, उसको प्रॉब्लम सॉल्विंग जो स्किल्स है अगर अच्छी होगी तो आप इन जैसी जॉब्स के अंदर जा सकते हो जिनको इस चीज़ का इंटरेस्ट है। वैसे इसके अलावा भी आप जैसे प्राइवेट जॉब की भी बात करें इसके अंतर्गत, तो आज के टाइम में सबसे ज़्यादा जो इंडस्ट्री ग्रोथ हो रही है वो हो रही है आपके गेमिंग की, एनिमेशन, ठीक है, इसके अलावा आपका वीएफएक्स है और ये आपका कोडिंग स्किल तो है ही है। तो इन चीज़ों का सबसे ज़्यादा आज के टाइम में दबदबा है। मार्केटिंग, मार्केटिंग के अंदर आप चीज़ें को करोगे, इसके अलावा भी डेटा साइंस है आपकी, ठीक है, डेटा एनालिटिक्स साइंस है, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये भी आप इसके अंदर जो है आगे जाके मतलब इलेवन से भी कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं होता कि बच्चा आ, किस ईयर से सीखना शुरू करे, जिस ईयर से उसको समझना शुरू हो जाए वो समझ सकता है उस चीज़, वहीं से उसकी शुरुआत हो जाती है। चलो अब बात करते हैं कि इसके अंतर्गत आपको जो है कौन-कौन से जो है ये जो सेक्टर है वो जॉब ऑफर करते हैं। तो इसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ ताकि यहाँ से आप इसको अच्छे से समझ सकें। स्टार्टिंग में सबसे बड़ी जो पीएसयू जो होती है वहां से स्टार्ट कर रहा हूं आपको, ठीक है। तो देखो पीएसयू के अंदर अगर हम यहां पर बात करते हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के अंतर्गत पीएसयू जो होती है, इसके अंदर आपकी जो भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जो होती है, बीईएल है आपकी, एनटीपीसी है, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन है आपकी, ठीक है, ओएनजीसी है। ये बड़ी बड़ी जो आ, आ, जो पीएसयूज होती है वो आपको क्या करती है, हायर करती है। इसके अंदर जाने का तरीका क्या है, आपको गेट एग्जाम फाइट करना पड़ता है, ठीक है। अगर गेट एग्जाम आपने फाइट किया, अगर वो गेट एग्जाम के अंदर आपका स्कोर अच्छा रहा तो डायरेक्टली आपको इसके अंदर एंट्री मिल जाती है। इसके अंदर सैलरी लेवल जो होता है वो लगभग लगभग अस्सी हजार प्लस होता है स्टार्टिंग।
ठीक है, और अलग अलग पोस्ट होती है इसके अंदर आईटी रिलेटेड, ध्यान रखिएगा। फिर आपके स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की बात करें, जो एसएससी है वो भी आईटी रिलेटेड वैकेंसी निकालता है, ठीक है। अब ये जो है वो वैकेंसी जो आएगी वो कैसे फाइट करोगे आप, सीजीएल के थ्रू, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल से आप, ठीक है। अभी की बात करो, अभी जो एसएससी का फेज 11 गया था उसमें आपको computer programmer की वैकेंसी इसके अंदर देखने को मिली थी, ठीक है। computer programmer की वैकेंसी, टेक्निकल असिस्टेंट की भी वैकेंसी थी, जिन्होंने अच्छे से नोट डाउन किया, चेक किया था। 121 वाली पोस्ट जो थी वो इसकी थी computer programmer की, एक 69 पे भी इसकी पोस्ट थी। चलो अगली बात करते हैं यहाँ पर आपके यूपीएससी। तो यूपीएससी भी आपके अलग अलग टाइप से आपने अगर देखा होगा तो computer science की जॉब आपको ऑफर करती है, जिसमें आपके एक तो होता है ईएससी यानी इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम होता है, एक आपका सीडीएस होता है यानी कंबाइंड डिफेंस सर्विस जो एग्जाम होते हैं वो भी आपको इसके अंदर जो है देखने को मिलते हैं। अगली स्लाइड की अगर बात करें हम यहाँ पर, तो इसके बाद आता है अपना स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन यानी एसपीएससी जो होता है वो भी आपको जो है इसके अंदर कई सारी जो गवर्नमेंट जॉब्स होती है वो आपको प्रोवाइड करता है। वीडियो इस नेक्स्ट स्लाइड के अंदर मैं आपको बताऊंगा स्टेट लेवल पे आपको अभी कौन कौन सी वैकेंसी देखने को मिलेगी और आपको आने वाले टाइम के हिसाब से इसके अंदर कितनी जॉब मिल सकती है। फिर आपका एक एनआईसी है जिसके अंदर अभी एक एग्जाम गया था, इसके अलावा एनटीआरओ का एग्जाम आपने देखा होगा जिसके अंदर अभी टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी आई थी, ठीक है, उसमें अच्छे खासे लोगों ने जो है अप्लाई किया था, ठीक है। और अभी मैं बताऊंगा आपको इसके अंदर मेनली जो सबसे ज्यादा वैकेंसी आती है वो कौन कौन सी होती हैं। तो एनआईसीबी के जो है उसके अंदर आपको अलग अलग टाइप की जो है ई गवर्नेंस सॉल्यूशन रिलेटेड जो वैकेंसी होती है वो देखने को मिलती है। फिर आपकी आती है defence research development organisation, DRDO के अंदर वैकेंसी आती है आपकी, ठीक है। एयरफोर्स के अंदर भी आपको देखने को मिलती है, ध्यान रखिएगा। फिर आता है आपका इसरो। इसरो के अंतर्गत जो अगर आप देखोगे तो अभी भी एक वैकेंसी आई हुई है, अभी 8% की भी अगर बात करूँ तो वैकेंसी computer science वालों के लिए आई हुई है, जिसका अभी भी फॉर्म चल रहा है, ठीक है। तो इसरो, डीआरडीओ वगैरह जो है हर साल वैकेंसी निकालते निकाल। फिर आपके आरआर रेलवे की बात करें तो रेलवे के अंदर आपको अगर पता हो तो आईटी ऑफिसर की वैकेंसी आई थी और इस इस बार भी वैकेंसी आने का बताया जा रहा है क्योंकि रेलवे में अभी 2 साल हो गए वैकेंसी नहीं आई है और अब इसकी वापस जो है आईटी मैनेजर और आईटी असिस्टेंट जैसी वैकेंसी आपको जो है इसके अंदर देखने को मिलेगी। फिर आप बैंकिंग सेक्टर की बात करें तो बैंकिंग सेक्टर के अंदर आपकी वैकेंसी कौन कौन सी आती है, आईटी ऑफिसर की आती है, प्रोग्रामर की आती है इसके अंदर, ठीक है, डेटा एनालिसिस्ट की आती है, आईटी एनालिसिस्ट की आती है इसके अंदर, आईटी मैनेजर की आती है। आईटी मैनेजर तो अभी आपको पता हो तो लास्ट नोटिफिकेशन में डी ट्रिपल एस एस बी ने भी निकाली थी। आरबीआई के अंदर भी वैकेंसी आपको देखने को मिलती है, रिजर्व और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर आती है। अभी एक और चीज बता दूं करंटली तो पीएनबी के अंदर अभी भी वैकेंसी आई हुई है, फॉर्म चल रहा है उसका भी, ठीक है, computer science वालों के लिए। नाबार्ड इसके अंदर वैकेंसी आपको निकालता है। फिर बात करते हैं स्टेट गवर्नमेंट जो होती है, अब वो अब इस चीज को हम थोड़ा आगे देखते हैं। तो यहां पर अगर बात करोगे इसके अंतर्गत तो ये अभी rajasthan के अंदर सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग वैकेंसीज आपको बार बार देखने को मिलती है और अब ये वैकेंसीज आने वाले टाइम में और भी ज्यादा बढ़ जाएगी।
तो देखिए यहाँ पर अब मैं ये एक पॉइंट अभी थोड़ा सा अलग से रख दीजिए क्योंकि ये क्योंकि ये आउट ऑफ rajasthan वालों के लिए भी अप्लाई हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर अभी अगर हम बात करें आईटी स्टूडेंट्स के तौर पर, अगर आप ट्वेल्थ है, अब ट्वेल्थ के बाद आप अगर बीसीए, देखो ट्वेल्थ के बाद आपका कौन कौन से ऑप्शन मिल जाता है, बीसीए एमसीए कर लीजिए या तो आप, या बीएससी और एमएससी कर लीजिए। अब ऐसा नहीं बीएससी एमएससी साइंस में कर लो, इसके अंदर बीएससी एमएससी जो है आपकी computer science में अलग से करवाई जाती है, तो वो कर सकते हैं आप। इसके अलावा आपके पास बी टेक एम टेक का भी ऑप्शन मिलता है आपको, ठीक है। और सरदार पटेल जैसी यूनिवर्सिटी जो होती है वो तो आपके एंट्रेंस एग्जाम भी करवाती हैं, जिसमें आप B tech M tech cyber security के अंदर करके पुलिस सेक्टर के अंदर अच्छा खासा जॉब भी ले सकते हैं। चलो तो अब इसके अंदर अभी आपको पता होगा प्रोग्रामर की जो डिमांड है वो ज्यादा बढ़ रही है। अब आरपीएससी इसकी वैकेंसी निकाल रहा है, ठीक है, 2012 में आई थी, अब ये वापस आ रही है। और अभी जो इन मंत्रालय कर्मचारियों का यानी जो आईए लगे हुए थे, इनकी जो अभी हड़ताल चल रही थी उसका जो डेटा है मैं टेलीग्राम के ऊपर ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं। उनके जो डेटा मतलब उन्होंने जो रिक्त पदों का डेटा शेयर किया है वो लगभग लगभग चालीस हजार प्लस जा रहा है, जिसमें सबसे ज्यादा जो जॉब्स है, ठीक है, वो आपके जो भी ये सेक्टर्स है गवर्नमेंट के अंदर उसके अंदर, और एक जो माध्यमिक शिक्षा विभाग है उसके अंदर सबसे ज्यादा प्रोग्रामर और आईए की रिक्वायरमेंट है। वैसे प्रोग्रामर आईए, ठीक है, जो एपी है, टीडी है, ठीक है, एडी है, इन सभी के मिला के चालीस हजार प्लस रिक्वायरमेंट मानी जा रही है आने वाले टाइम के हिसाब से। तो ये बड़ा मौका होगा आपके लिए, ध्यान रखिएगा। आईए प्रोग्रामर उनकी बात कही है, computer teacher मैंने अभी इसके अंदर इंक्लूड नहीं किया है आपके, ठीक है। अब आपको पता होगा new policy, new education policy आपका एनईपी लागू हो रहा है, तो अब उसके हिसाब से तो आपको पता होगा कि एनईपी बोलते हैं कि कक्षा पांच से आपकी जो कोडिंग स्किल्स होती है, कोडिंग सब्जेक्ट जो है वो आपको अलाउ करना है स्कूलों के अंतर्गत। अभी जो rajasthan के अंदर वैकेंसी निकली गई थी वो आपके दस हजार प्लस दस हजार पाँच सौ पोस्ट पर निकाली गई थी, लेकिन अगर देखा जाए तो rajasthan के अंदर दस हजार पाँच सौ नहीं, बड़ी मात्रा में वैकेंसी आने के चांसेस हैं। अभी दस हजार आई थी, वैसे वैकेंसी तो चौदह हजार पाँच सौ क्रिएट हुई थी, उसमें से दस पाँच सौ आई थी, ठीक है, तो चार हजार तो ये अलग से आप रख दो इसको। अभी जो वैकेंसी निकली थी उसमें लगभग लगभग तीन हजार के आसपास पोस्ट है खाली थी, सात हजार तो यही होगी, और ये तो सिर्फ आपके नाइन्थ टेंथ वालों के लिए थी, ठीक है। अभी इलेवन ट्वेल्थ पड़ा है, ठीक है, इससे अंडर की अगर बात करें तो एट सेवन सिक्स फाइव, तो इनकी भी तो वैकेंसी आपको आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर एक आपके लिए एक बड़ा सेक्टर देखने को मिल रहा है टीचर्स के लिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये टीचर्स के लिए वैकेंसीज का एक बड़ा भंडार है आपके rajasthan में आने वाले टाइम के हिसाब से, शानदार नौकरी होती है इसके। फिर बात करते हैं आईए की, ठीक है, तो आईए के लिए अभी अगर आप एक नोटिफिकेशन मैंने टेलीग्राम पे शेयर कर रखा है जिसमें rajasthan गवर्नमेंट ने ऑफिशियली बताया है, ठीक है, rajasthan गवर्नमेंट के अंतर्गत जितनी भी पंचायतें हैं वहां पर ग्यारह हजार के आने वाले टाइम में आपको सूचना सहायक की भर्ती देखने को मिलेगी। ग्यारह हजार याद रखिएगा आप।
बाकी तो सारी अलग अलग डिपार्टमेंट की है, लेकिन पंचायती राज डिपार्टमेंट में आने वाले टाइम में जो एलडीसीज हैं, जितने भी एलडीसी हैं, ठीक है, तो जिस प्रकार से एलडीसी काम करते हैं आपके कागजी, तो ये सारा का सारा डिजिटलाइज काम करते हैं। आइए, तो इनको यहाँ पर जो है जितने भी आपकी पंचायतें हैं वहां पर इनको लगाया जाएगा। तो ये इसके अंतर्गत आपको एक बड़ा मौका देखने को मिल सकता है। फिर बात करते हैं हम यहाँ पर computer teacher की। तो computer teacher की rajasthan के अंदर कौन कौन सी चीज़ों पे मिलती है? एक तो पॉलिटेक्निक जो कॉलेजेस हैं, आईटी जो कॉलेज है, उसके अंतर्गत तो अगला आपको एक से डेढ़ माह में आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन आप ट्वेल्थ हैं तो आने वाले टाइम के हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि इनके अंदर आपको देखने को मिलती है, ठीक है। और स्कूल लेवल का तो अभी मैंने आपको यहाँ पर ये जिक्र कर ही दिया था। आगे बात करते हैं तो टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी तो आपको देखने को मिलती है। अभी हाई कोर्ट दिल्ली के सुप्रीम कोर्ट की वैकेंसी आई थी, उसमें थी, इसरो के अंदर है आपके। तो ये मैक्सिमम जितने भी डिपार्टमेंट है, एनटीआरओ था, ये सभी भी टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी रिलीज करते हैं, ठीक है। प्रोग्रामर, जूनियर प्रोग्रामर की भी देखने को मिलती है। अब टीचर्स की वैकेंसी कौन कौन सा सेक्टर निकालता है जिसमें आप जा सकते हैं, आ सकते हैं। वैसे तमिलनाडु हर स्टेट निकालता है, लेकिन आपके जाने के सबसे ज्यादा चांसेस kvs है, केंद्रीय विद्यालय आपका, नवोदय विद्यालय, D triple S S B Delhi की जो भी स्कूलें होती है, ठीक है। डी ट्रिपल एस एस बी का अभी एग्जाम आपको पता है नेक्स्ट मंथ में, और इनके अंतर्गत इसके अलावा आपका जो स्टेट है rajasthan स्टेट, वहां पर आपको टीचर्स की वैकेंसी जो है बड़ी मात्रा में देखने को मिलती है। ये सारा तो था कि आपको आगे जो आप सब्जेक्ट चुनते हैं तो आपको इतना सारा आगे भर भर के नौकरियां और इतनी सारी जॉब्स जो है आपको मिलती हैं। इसके अलावा आप अगर प्राइवेट में जाने के शौकीन हैं तो आप अच्छा खासा अपना कोडिंग स्किल्स आप जो है सुधार लीजिए, जिससे आपको गूगल जैसी जो बड़ी कंपनीज है उसके अंदर भी जाने का मौका आपको मिल सकता है। अब लास्ट जो पॉइंट हम बात कर रहे हैं वो ये कि अगर आप इस चैनल को ज्वाइन कर रहे हैं तो आपको 11th और 12th वालों को स्पेशली इस चैनल पर क्या मिलने वाला है आने वाले टाइम में, बहुत जल्द अगले 20 दिन के आसपास आपको ये चीज़ मिल जाएगी। तो है क्या इस चीज़ को देखिए आप यहाँ पर, आपको अगर आप 11th और 12th के हिसाब से अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए सबसे बड़ा तो ये है कि इसी ईयर से आपके लिए मतलब आगामी 20-21 दिन में आपको जो है 11th और 12th की सेपरेट जो है सीएस की क्लास मिलेगी। अब सीएस की क्लास तो आप बोलेंगे हर कोई ले रहा है, लेकिन नया क्या है आपके लिए? नया ये है कि आपके जो भी एक वीक में जो पढ़ाया जाएगा तो उसके अंदर आपको हर सैटरडे जो है अनाउंसमेंट मिलेगी। संडे को आपके जो है जो भी स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए एक स्पेशल जो है प्रतियोगिता आयोजित होगी, ठीक है। और एक एग्जाम आपका जो है रिटर्न बेस में गूगल फॉर्म से लिया जाएगा। हर वीकली जो है आपको एक एमसीक्यू सीरीज देखने को मिलेगी और उसमें भी आप जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो, ऐसा नहीं कि खाली बुक आपके सामने एक दिन पूरा पढ़ा के फ्री हो गए, ऐसा नहीं है। उस बुक्स के अंदर जितने टॉपिक्स है उसको पूरा डेप्थ में कवर करेंगे ताकि आप जितने भी हैकाथॉन वगैरह है, जो कॉन्टेस्ट है उसके अंदर भाग ले सको और अच्छा खासा आप उसका परिणाम भी निकाल सको।
तो उस हिसाब से हम एक यहाँ पर आपके वीकली एमसीक्यू सीरीज जो यानी मंथ के अंदर चार सीरीज हो गई आपके। फिर हम एक मंथली रिवीजन टेस्ट भी आप मंथली रिवीजन मैराथन भी आपके लिए रखेंगे, यानी पूरे मंथ में आपने जो पढ़ा है उसको शॉर्ट में समराइज कैसे कर सकते हो, और आप इन कॉन्टेस्ट की बात करो चाहे आपके बोर्ड एग्जामिनेशन की बात करो, उसके अंदर आप किस प्रकार से अपने आप को तैयार कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज आपके इसके अंदर आ जाएगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। जो इलेवंथ और ट्वेल्थ वाले जो कैंडिडेट थे उनके लिए सबसे बड़ा इस बार हमारा टारगेट रहेगा। वैसे इस बार का रिजल्ट आपने देखा ही होगा, हमारा जो रिजल्ट था बहुत ही शानदार रहा था। रिजल्ट के कुछ स्क्रीनशॉट आपको टेलीग्राम पर भी मिले होंगे, ठीक है, और अभी भी आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। तो ये रिजल्ट का भी कुछ अच्छा आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, जिसमें हमने 100 आउट ऑफ 100 का भी टारगेट इस बार पूरा किया है। लेकिन अब इस ईयर से हमारा एक नया टारगेट भी जुड़ रहा है कि हम स्टूडेंट्स को हैकाथॉन जैसे बड़े जो लेवल है कॉन्टेस्ट के उसके अंदर भी भाग दिलवाए और उसके अंदर उनका अच्छा खासा परिणाम निकलने में उनकी हेल्प कर सकें। तो ये आपके लिए थी आज की ये क्लास, जिसके अंदर मैंने जितनी अच्छी कोशिश थी आप मेरी तरफ से वो आपके सामने रखी है कि आप किस प्रकार से आने वाले टाइम में जो है अपना एक सब्जेक्ट अच्छे से चुने और उस सब्जेक्ट के अंदर आप अगर अभी से लग जाएंगे तो आने वाले टाइम में आप अच्छे खासे तरीके से अपने परिणाम निकाल सकते हैं। गवर्नमेंट और प्राइवेट लेवल के जो भी बड़े इंटरव्यूज हैं, एग्जाम्स हैं, उनकी तैयारी कर सकते हैं और कोडिंग के स्किल्स को भी तैयार कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको आगे जरूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को आगे जितना हो सके आप शेयर कर सकते हैं। इसी प्रकार चैनल के साथ बने रहिएगा, नई अपडेट हमेशा प्राप्त करते रहिएगा। धन्यवाद।